नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Healthy Product Review चैनल पर स्वागत है। आज की वीडियो में आपको मैं जानकारी देने वाला हूं एक बहुत ही कमाल की आयुर्वेदिक औषधि के बारे में, जो कि आपकी स्किन से संबंधित प्रॉब्लम्स को ठीक करने का काम करेगी, यानी त्वचा रोगों में फायदा करने का काम यह औषधि करेगी। इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी मिलने वाली है divya manjistha churna के बारे में, जो कि patanjali दिव्य फार्मेसी के द्वारा कई तरह के चर्म रोगों का इलाज करने के लिए बनाई गई एक आयुर्वेदिक मेडिसिन है। इस वीडियो में आपको इस manjistha churna के फायदे, उपयोग, कीमत, इंग्रेडिएंट, आपको कैसे और कब लेना है, इसका रिजल्ट और इसके साइड इफेक्ट, सब चीजों के बारे में कंप्लीट जानकारी मिलने वाली है, जिसके लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना है। सबसे पहले बात करें manjistha churna की कीमत के बारे में, तो इसकी कीमत है सत्तर रुपए, जो कि आपको सौ ग्राम की चूर्ण के लिए देने पड़ते हैं। बात करें अवेलेबिलिटी की, तो patanjali स्टोर पर आपको यह आसानी से मिल जाएगी। इस चूर्ण का कलर रेड है, जो कि आप इस वीडियो में देख पा रहे होंगे। इसके अलावा अगर आप ऑनलाइन इसको खरीदना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं ऑनलाइन खरीदने की लिंक भी दे रहा हूं। बात करें घटकों के बारे में कि कौन-कौन सी जड़ी बूटियों को मिलाकर इसको तैयार किया हुआ है, तो इसमें सिर्फ और सिर्फ manjistha ही शामिल है, जिसका नाम रूबिया कार्डिफोलिया है, वो देखने को मिलता है। सिर्फ और सिर्फ हंड्रेड परसेंट इसमें manjistha ही मिलाई गई है, हंड्रेड परसेंट नेचुरल और हर्बल चूर्ण में इसको बोलूंगा। अब हम बात करेंगे manjistha churna के उपयोग और फायदों के बारे में कि आपको इस चूर्ण को लेने के क्या-क्या बेनिफिट होंगे। जैसा कि इस चूर्ण पर लिखा हुआ है कि चर्म रोगों में उपयोगी, तो इस प्रकार हम समझ सकते हैं कि इस चूर्ण को त्वचा से संबंधित जो रोग होते हैं उनको ठीक करने के लिए इस्तेमाल में लिया जाता है। त्वचा से जुड़ी कई समस्याओं को ठीक करने में यह मदद करती है। चेहरे या फिर शरीर पर यदि कील मुहासे है तो उन्हें भी कम करने और हटाने का काम ये चूर्ण करती है, क्योंकि कील मुहासे होने का एक बड़ा रीजन रहता है खून में अशुद्धता, यानी कि ब्लड का साफ नहीं होना। तो रक्त विकारों को दूर करने में यह चूर्ण आपको फायदा करेगी। खून साफ करने यानी blood purification करने का काम यह चूर्ण करती है। तो यदि रक्त विकार दूर होंगे तो आपको एक्ने और पिंपल्स है वो अपने आप नहीं होंगे, चेहरा साफ होगा और त्वचा को लेकर कई प्रॉब्लम्स है वो आपको नहीं होगी। तो जो रक्त विकारों के कारण कील मुहासों की समस्या होती है उसको ट्रीट करने में manjistha churna है वो फायदा करती है। यह खुजली की समस्या में भी फायदा करती है, क्योंकि यह चूर्ण इंटरनली स्किन को हील करने का काम कर, करती है। कई तरह से manjistha churna के लोग हैं वो फेस पैक बनाते हैं, जो कि त्वचा से लेकर कई दिक्कतों को दूर करने में उनकी मदद करने का काम करती हैं। तो इस प्रकार चर्म रोगों जैसे कि त्वचा विकार, एक्ने, पिंपल, खुजली, दाद, फोड़ा, खाज, दाग धब्बे, इन सभी चीजों में manjistha churna के फायदे हैं वो देखने को मिलते हैं। यह चूर्ण वाउंड हीलिंग यानी कि घावों को भरने या कहें घावों के कारण जो त्वचा पर जो डैमेज हो जाता है उसको भी कम करने में manjistha churna है वो फायदा करती है। पेट की विभिन्न तरह की समस्याओं में भी राहत दिलाने का काम यह करती है। यदि आपको त्वचा या फिर चेहरे पर बार बार एलर्जी होती है तो भी आप इस चूर्ण का उपयोग कर सकते हैं। बार बार होने वाली त्वचा की एलर्जी को ठीक करने में यह मदद करेगी।
प्रतिरक्षा तंत्र को मजबूत करने, सुधार करने और संक्रमण से लड़ने की शरीर की शक्ति बढ़ाने का काम यह चूर्ण करती है। बालों की विभिन्न तरह की समस्याओं में भी यह चूर्ण हेल्पफुल है। इस जड़ी बूटी में प्राकृतिक रूप से रंग के एजेंट होते हैं जो कि बालों के रंग को मेंटेन करने का काम करते हैं। यह सफेद बालों को कम करने और जो बालों के टूटने की समस्या है उसको भी कम करने का काम करती है। एक तरीके से जो बालों में भूरापन आ जाता है या फिर व्हाइट बाल की जो शिकायत रहती है उसको भी कम करने का काम यह manjistha है वो करती है। वजन कम करना चाहते हैं तो भी इसमें यह फायदा देगी। यह आर्थराइटिस में भी उपयोगी साबित होती है। साथ ही कमजोरी को दूर करने, मूत्र विकारों को दूर करने, पेट की समस्याओं, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम को दूर करने में भी manjistha churna है वो फायदा करती है। तो ये सब हो गए manjistha के फायदे जो कि आपको इसको लेने के बाद में देखने को मिलते हैं। आपको अगर कोई भी सीरियस बीमारी है उसके लिए आप manjistha का उपयोग करना चाहते हैं तो आपको डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए, उसके बाद में ही इसका उपयोग करना चाहिए। अब हम बात करेंगे इस चूर्ण का इस्तेमाल कैसे करना है। तो आपको एक से तीन ग्राम चूर्ण है वो लेनी है दिन में तीन बार, यानी कि एक आधा चम्मच चूर्ण है वो लेनी है, उसको आपको दिन में तीन बार इस्तेमाल करना है या फिर वैसे ही करना है जैसे कि आपको आपका जो डॉक्टर है वो सलाह देता है। अब हम बात करेंगे साइड इफेक्ट की, तो इस चूर्ण का कोई भी मेजर साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलता। जो महिलाएं गर्भवती हैं या स्तनपान करती है उनको नहीं लेनी चाहिए। इसके अलावा जिनके मेडिकेशन वगैरह चालू हैं तो उनको डॉक्टर की सलाह के बाद में ही इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि इसमें रंग के एजेंट होते हैं, इसलिए यह आपके मूत्र के रंग को यानी कि यूरिन के रंग को थोड़ा सा चेंज कर सकती हैं, लेकिन इसका कोई भी साइड इफेक्ट है वो मेजर देखने को नहीं मिलता। छोटे बच्चे हैं उनको चिकित्सक की सलाह के बाद में इस्तेमाल करना चाहिए, यानी कि जिनकी उम्र सोलह से कम है उनको डॉक्टर की सलाह के बाद में इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आपको manjistha से एलर्जी है, यानी कि अगर आपकी बॉडी ज़्यादा सेंसिटिव है एलर्जी को लेकर, तो भी आपको डॉक्टर की सलाह के बाद में इस्तेमाल करना चाहिए या फिर परहेज करना चाहिए। तो दोस्तों यह था Divya manjistha churna का कंप्लीट रिव्यू। आई होप कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी और आप इसको लाइक एंड शेयर जरूर देंगे। भारत के सबसे ट्रस्टेड और क्वालिटेड प्रोडक्ट रिव्यू करने वाले चैनल Healthy Product Reviews को भी सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक करें।